हेलो साथियों, एक बात मैं अपने वीडियोस में अब तक कोई सैकड़ों बार कह चुका हूं और अक्सर कहता ही रहता हूं कि यदि आपको अंग्रेजी सीखनी है, अंग्रेजी grammar की गहराई में जाना है, तो सिर्फ एक बार, कम से कम एक बार अंग्रेजी grammar में verb के कॉन्सेप्ट को समझ लो, क्योंकि हमारी English grammar बिना verb के हिलती नहीं है। ऐसा कोई सेंटेंस ही नहीं जिसमें verb ना हो। अब ये verb थोड़ी चंचल है, मूवमेंट करती है, इसके अलग-अलग फॉर्म है। हालांकि इसके काफ़ी सारे फॉर्म है, बट एक बेसिक लर्नर के लिए जो जो जरूरी चीज़ें हैं वो मैंने सारे के सारे इस बेसिक से वीडियो में कवर कर दिए। जैसे verb जिसे हिंदी में कहते हैं क्रिया, उसके कुछ ये फेमस फॉर्म है, आपको कम से कम ये वाले फॉर्म तो आने ही चाहिए। जैसे जो हमारी verb है वो किसी सेंटेंस में Helping verb के रूप में उपस्थित हो सकती है, main verb हो सकती है, लिंकिंग verb हो सकती है, Stative verb हो सकती है। इसके अलावा action verb होता है, वो आगे डिटेल में बता दूंगा। Transitive verb हो सकती है, intransitive verb हो सकती है। इसके अलावा कॉजिटिव verb हो सकती है, फ्रेजल verb हो सकती है, रेगुलर verb हो सकती है, इर्रेगुलर verb हो सकती है, नॉन फाइनाइट verb हो सकती है। बट यहाँ पर मोस्ट कॉमन, वो most basic, most popular form मैंने आपको बताए। एक मजेदार बात देखो आप, is am are was were इस कॉलम में भी है, यानी इस लिंकिंग भी है, is am are was were stative भी है, और is am are was were यहाँ भी है, Helping verb भी है। अब अगर आपको ये नहीं पता, ये जानकारी नहीं पता, तो पता क्या होता है, आप is am are was were का खूब यूज कर रहे हो, बट आज के बाद आपको पता चल जाएगा कि ये Stative verb तो कब है, लिंकिंग कब है और Helping verb कब है। जैसे देखो, main verb में प्ले लिख रहा है और प्ले यहां भी है ट्रांजिटिव में। अब इनमें अंतर क्या है, तो कहने का मतलब है verb को जानना बहुत जरूरी है, और यहां पर इस वीडियो में बहुत प्यार से बताऊंगा हमेशा की तरह से, ठीक है। वीडियो को पूरा देख लेना। तो देखिए, सबसे पहले Helping verb और main verb. तो देखो, किसी सेंटेंस में अक्सर सब्जेक्ट के बाद Helping verb भी लिखी होती है और main verb भी लिखी होती है। तो जो Helping verb है ना, वो टाइम बताती है, समय बताती है, मोटा मोटा कि जो क्रिया के होने का समय है वो वर्तमान है, भूत है, भविष्य है, यानी प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है। लेकिन जो main verb है वो एक्शन बताती है कि जो सब्जेक्ट है वो कर क्या रहा है, काम क्या हो रहा है। जैसे एग्जाम्पल देखो, I am playing cricket, मैं क्रिकेट खेल रहा हूं, एक सेंटेंस है, इसमें एम Helping verb है और प्लेइंग main verb है। तो जब मैं इसका अर्थ कर रहा हूं तो मैं क्रिकेट खेल रहा हूं, तो इसमें एक्शन किस शब्द ने बताया, प्लेइंग ने एक्शन बताया खेलना, और एम ने क्या बताया, हूं, टाइम बताया कि प्रेजेंट है, ठीक है, मैं क्रिकेट खेल रहा हूं। जब मैंने बोला हूं तो अभी की बात है, तो प्रेजेंट बताया। तो Helping verb क्या बता रही है, टाइम, और एक्शन क्या बता रही है, playing. She does not cook food, वह खाना नहीं पकाती है। तो देखो, ये तो होगी Helping verb और ये हो गई main verb. तो जो कुक है, जो कि main verb है, वो एक्शन को बता रही है और ये टाइम को बता रही है जो कि Helping verb है, ठीक है। ये Helping verb है, ये Helping verb और ये main verb, ठीक है। Main verb एक्शन को, Helping verb टाइम को, इसने बताया एक्शन।
Ravi has written a letter, Ravi एक पत्र लिख चुका है। इस सेंटेंस में रवि तो सब्जेक्ट हो गया, ये helping verb है, ये मेन verb है। तो हैज ने, जो कि एक helping verb है, इसने क्या बताया? रवि एक पत्र लिख चुका है, है मतलब प्रेजेंट बताया, और main verb ने क्या बताया? लिख चुका, काम बताया। तो इस तरह से helping verb main verb होती है। बहुत कॉमन सा कॉन्सेप्ट है ये, तो आप पहले से जानते हो। अब देखते हैं लिंकिंग verb. अब ये लिंकिंग verb क्या होती है? यही तो grammar की गहराई है, यही तो खूबसूरती है। जब पता होता है ना तो एक अलग सा फील होता है, हाँ यार मैं लिंकिंग verb जानता हूं। तो देखो, verb that link, verb जो लिंक करती है, links a subject to its complement, subject को उसके कंप्लीमेंट से। कंप्लीमेंट के बारे में अक्सर बताते रहता हूं, जो सब्जेक्ट को रिनेम करे, सब्जेक्ट के बारे में कुछ बताया जाए, उसकी विशेषता बताई जाए, उसका परिचय दिया जाए, तो विशेषता या परिचय देने वाला शब्द कंप्लीमेंट होता है। ये most of non action sentence type की चीज है। जैसे देखो, तीन सेंटेंस है, शी इज माई सिस्टर, वह मेरी बहन है। इसमें सब्जेक्ट कौन है? सी। अब सी के बारे में क्या बताया? शी इज माई सिस्टर, वह मेरी बहन है। तो माई सिस्टर क्या हुआ? कंप्लीमेंट किसका? सी का। वह मेरी बहन है, मेरी बहन ही वह है। यानी सब्जेक्ट के बारे में कुछ बताया जाए, कोई जानकारी दी जाए, उसका परिचय दिया जाए या उसकी विशेषता बताई जाए, तो परिचय विशेषता वाला वर्ड कंप्लीमेंट होता है। तो सब्जेक्ट को माई सिस्टर से किसने लिंक किया, किसने जोड़ा? इज ने। तो इज यहां पे क्या है? एक लिंकिंग verb है। दे आर कनिंग, वे चालाक है। कनिंग होता है चालाक, तो वे चालाक है, उनकी विशेषता बताई कि वो चालाक है, कुछ बताया। अब उनको इन उनको इस चालाकी से किसने लिंक किया? आर ने। तो आर यहां पर लिंकिंग verb है। शी वाज हैप्पी यस्टरडे, वो कल खुश थी, तो उसकी विशेषता बताई, उसके बारे में कुछ बताया कि वो खुश थी, तो खुश कौन थी? वह, शी वाज हैप्पी, ठीक है। इसको लिंक किसने किया? वाज ने। अब तो समझो कि is am are was were most of सबसे कॉमन लिंकिंग verb है और ये इस तरह के सेंटेंस में उपस्थित होती है। तो आज के बाद आप जब इस तरह के सेंटेंस देखो, जिनको मेरी भाषा में नॉन एक्शन कहता हूं, वो ये है, वो ये है, वो खुश है, वो दुखी है, यानी किसी के बारे में कुछ बताया जाए, उसका परिचय दिया जाए। जैसे I am a teacher, मैं एक टीचर हूँ, तो मैं कौन हूँ? एक टीचर हूँ। तो टीचर क्या हुआ? मेरा कंप्लीमेंट हुआ। तो ऐसा verb जो कंप्लीमेंट को उसके सब्जेक्ट से लिंक करे, that is called linking verb. और ये मोस्ट फेमस कौन है? Is am are was were. तो देख लिया लिंकिंग verb, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। अगला है स्टेटिव एंड action verb. तो देखो verb दो तरह की हो सकती है, स्टेटिव भी और एक्शन भी। स्टेट मतलब क्या है? हालत, दशा बताए, एक्शन जो काम बताए। तो देखो यहां पर मैंने, अब ये कॉन्सेप्ट एक साथ पढ़ा जाता है, इसलिए वहां पे मैंने एक्शन नहीं लिखा था क्योंकि जगह कम थी, लेकिन यहां पर मैंने इसको लिंक कर दिया स्टेटिव के साथ एक्शन और बता रहा हूं, ठीक है।
तो देखिए जो Stative verb है ना, नो फिजिकल मूवमेंट, इनमें कोई शारीरिक गतिविधि नहीं होती है। No physical movement, mind state, इनमें केवल माइंड की दशा बताई जाती है, ठीक है। माइंड स्टेट, दिमाग की दशा क्या है, इमोशंस क्या है। जैसे I am happy, मैं खुश हूं, तो मेरे दिमाग की दशा क्या है, मैं खुश हूं। अब इस सेंटेंस में आप एम को एक लिंकिंग verb भी मान सकते हो कि मैं यहाँ पे हैप्पी से लिंक किया, अब उस नजरिए से देख लिया तो लिंकिंग verb है, जबकि मेरी स्टेट क्या है, मैं खुश हूं, ठीक है, मैं खुश हूं, ये मेरी दिमागी हालत है, स्टेट है। अब जो खुश है वो उस खुशी में कुछ ऐसा आपको एक्शन नहीं दिख रहा, बस मैं खुश हूं, ठीक है। जैसे सी सीम्स प्रेटी, वह सुंदर दिखती है, सुंदर प्रतीत होती है, तो उसकी स्टेट है कि वो प्रेटी है, तो सीम प्रतीत होना, सीम लगना, प्रतीत होना, लुक दिखना, सी लुक्स हैप्पी, वह खुश दिखता है, ठीक है, ब्यूटीफुल दिखता है। तो यहां पर एम क्या है, एक Stative verb है, स्टेट को बता रही है। सीम प्रतीत होना स्टेट को बता रही है। I love you, मैं तुमसे प्यार करता हूं। I hate you, मैं तुमसे घृणा करता हूं। कंसीडर समझना, अंडरस्टैंड समझना, थिंक सोचना, तो ऐसी सभी क्रिया जो दिमाग से होती हैं जिनमें आपको दिखता ही नहीं। मैं दुखी हूं, मैंने कहा मैं दुखी हूं, कहां दिख रहा है आपको, लटक रहा है दुख। मैं खुश हूं, कहां दिख रहा है। मैं सोच रहा हूं, कहां दिख रहा है सोचता हुआ। जैसे फील महसूस करना, मैं महसूस करता हूं, तो फील करना, लव करना, हेट करना, कंसिडर समझना, अंडरस्टैंड समझना, नो जानना, I know you, मैं तुमको जानता हूं, तो जानना क्या है, मेरे दिमाग की स्थिति है। तो इनमें एक्शन नहीं होता, ये Stative verb है। इसी तरह से सी नोज मी, वह मुझे जानती है, तो जानना, अब जानने में देखो मैं तुमको जानता हूं, ये मेरे दिमाग की बात है। कंसिडर समझता हूं, फील महसूस करता हूं, तो इस तरह के इमोशन जो दिमाग में हो, जो चीजें दिमाग में चले, जिनमें एक्शन ना देखे, Stative verb होती है, ठीक है। तो कुछ एग्जाम्पल मैंने दिए, कुछ आपको नाम लेके बता दी, और डिटेल में जाना है चलो बता ही दूं। अगर आपको इन चीज़ों में इंटरेस्ट आ रहा है, grammar को डिटेल में पढ़ना है, तो ये चीज़ हमारे पास अवेलेबल है। हालांकि यूट्यूब पे भी है, लेकिन बिखरा पड़ा है। अब ये बात मैं हर वीडियो में बताता हूँ, बट हो सकता है कोई नया व्यूवर देख रहा हो तो उसको जानकारी मिलना जरूरी है। जानकारी ये है, यदि आपको हमारे द्वारा पढ़ाई गई English grammar समझ में आती है, पसंद आती है, भरोसा मिलता है और आपको सारी English grammar सीक्वेंस में चाहिए, तो ये चीज़ अवेलेबल है। आप प्ले स्टोर पर जाइए, Mahesh Guruji एप्लीकेशन को डाउनलोड करना, रजिस्टर करना, पेड कोर्स में जाना, वहाँ पे दो तीन कोर्स है। सबसे पहला कोर्स है English writing कोर्स। यदि आपको English लिखना नहीं आता, सेंटेंस बनाना नहीं आता, तो आप वो कोर्स परचेज कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। पीडीएफ नोट्स भी है हर वीडियो के साथ, मतलब सारी जरूरी grammar करवाइए जो लिखने में हेल्प करती है। दूसरा मेन कोर्स है English grammar कोर्स। सारी English grammar को सीक्वेंस में करवाया, डिटेल में करवाया, बेसिक टू एडवांस। कोर्स का नाम है कंप्लीट English grammar कोर्स। हर वीडियो के साथ पीडीएफ नोट्स भी है। अब यार देखो, वो वीडियोज यूट्यूब पे नहीं है, वो सारा कंटेंट अलग से तैयार किया, तो थोड़ा सा फीस है, मतलब आपको पे करना पड़ेगा, तो आप उन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो। नहीं करना बिल्कुल मत करना, यहाँ भी पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो देखो, ये होगी हमारी Stative verb, यानी जो स्टेट को दिखाए जिनका संबंध माइंड से होता है, सोचना, विचारना, घृणा करना, समझना, ठीक है, इस तरह से। और दूसरी होती है जिनमें फिजिकल एक्टिविटी हो, उनको action verb कहते हैं, जैसे जिनमें आपको मूवमेंट दिखे, कुछ करना दिखे। Ravi runs two kilometres daily, Ravi रोजाना दो किलोमीटर दौड़ता है। I wrote a poem yesterday, कल मैंने एक कविता लिखी थी, तो दौड़ना, लिखा, हाथ चल रहा है। वाई आर यू लाफिंग, तुम हंस क्यों रहे हो, साफ दिख रहा है, हंस रहा है, रो रहा है। डोंट स्पीक लाउडली, जोर से मत बोलो, बोल रहा है तो होठ हिल रहे हैं, मतलब कुछ एक्शन होना चाहिए, मूवमेंट होना चाहिए। इनमें कोई मूवमेंट नहीं होता। आपको क्या पता कि मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, मैं क्या सोच रहा हूँ, तो सोचना क्या हो गया, एक Stative verb हो गई, ठीक है। यह है नॉलेज। अगला है ट्रांजिटिव और intransitive verb. अभी Transitive intransitive verb क्या होती है, तो देखो ट्रांजिटिव को बोलते हैं सकर्मक क्रिया, इंट्रांजिटिव होती है अकर्मक क्रिया, यानी ऐसी verb जो अपने साथ ऑब्जेक्ट ले, ऑब्जेक्ट लेती है, कर्म लेती है, ट्रांजिटिव होती है, और जो ऑब्जेक्ट नहीं लेती इंट्रांजिटिव होती है। जैसे verbs that take an object, क्रिया जो एक ऑब्जेक्ट लेती है। I eat an apple daily, मैं रोजाना एक सेब खाता हूं। मैं क्या खाता हूं, एक सेब खाता हूं। तो एप्पल क्या है, इसमें ऑब्जेक्ट है, तो ईट क्या है, एक Transitive verb है। सी वाशेज क्लोथ्स, वह कपड़े धोती है, तो क्या धोती है, कपड़े। Ravi bought a car, Ravi ने खरीदी, क्या खरीदी, एक कार, बॉट। और he gave me a gift, उसने मुझे गिफ्ट दिया, क्या दिया, एक गिफ्ट। किसे दिया, मी, मुझे। इसमें दो ऑब्जेक्ट है। अब तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा कि सर आपने तो फटफट से बता दिया, हमें तो बताओ। अरे सिंपल है यार, जिस verb में क्या और किसे लग जाए, जैसे कोई भी क्रिया आपके सामने है उसमें क्या लगा दो, उत्तर मिल जाए, Transitive verb. जैसे मैं कहूँ मैं पढ़ा रहा हूँ, किस, मैं, किसी ने मुझे पूछा मैं पढ़ा रहा हूँ, क्या, English पढ़ा रहा हूँ, मैथ पढ़ा रहा हूँ, तो I I am teaching math, I am teaching English, तो मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ तो जो सब्जेक्ट का नाम आएगा ना वो ऑब्जेक्ट होगा। मैं कहूँ मैं खा रहा हूँ, क्या, मैं सेब खा रहा हूँ, मैं मौसमी खा रहा हूँ, पपीता, क्या क्या, जो जो चीज़ मैं खा रहा हूँ वो चीज़ ऑब्जेक्ट है। अब देखो जिनमें लगा क्या, दूसरी तरफ है intransitive verb, उनमें क्या लगेगा ही नहीं, बड़ा अजीब सा लगेगा लगा दिया तो। जैसे देखो verb that don't take an object, जिनमें कोई ऑब्जेक्ट नहीं लेती। जैसे I go to school daily, मैं रोजाना स्कूल जाता हूं, तो मैं जाता हूं क्या, मैं हंसता हूं क्या, मैं रोता हूं क्या, मैं चलता हूं क्या, मैं दौड़ता हूं क्या, मैं तैरता हूं क्या, तो ये कुछ intransitive verb है, इनमें ऑब्जेक्ट नहीं होगा। फिर स्कूल क्या है, मैंने एक वीडियो में बताया था, ये एडवर्ब है। तो जैसे गो है, स्विम तैरना, मैं तैरा, क्या तैरा, रवि तेज दौड़ा, रवि दौड़ा, क्या दौड़ा, well she laughs at me, वो मुझ पर हंसती है, क्या हंसती है, तो इनमें कोई आंसर नहीं आएगा। आप तो ये समझो ऐसी verb जिनमें आप क्या और किसे लगा और चुप हो जाए, कुछ ना बोले, that is called intransitive verb. लेकिन जिनमें क्या लगाएं, किसे लगाएं और आंसर आ जाए, that is called transitive verb. आज के बाद आप किसी verb को ऐसे पकड़ के चेक कर सकते हो। जैसे कोई भी verb, जैसे मारा, क्या मारा, या चूहा मारा, बिल्ली मारी, सांप मारा, क्या मारा, ठीक है। अब जैसे आपने सोचा थिंक सोचना, क्या सोचा, बिल्कुल ट्रांजिटिव है। क्या सोचा, क्या मारा, क्या देखा, क्या खाया, क्या कहा, क्या धोया, क्या क्या लग जाए, आंसर आ जाए ट्रांजिटिव। और जिनमें जैसे क्या गया, क्या आया, क्या हंसा, क्या रोया, हुँ? क्या तैरा, ये। लेकिन कहा, क्या कहा, ये ट्रांजिटिव है, जिसमें क्या लग जाए, क्या कहा, कुछ तो कहा होगा, जो कहा है वो ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ये होगी Transitive intransitive verb. तो ये कुछ फेमस मैंने आपको बताया, जरूरी बताया, ठीक है। कुछ रह तो नहीं गया यार, स्टेटिव हो गया, ये लिंकिंग हो गया, ये ठीक है, हाँ बस इतना ही बता रहा था। हालांकि कुछ और भी है, जैसे नॉन फाइनाइट verb, वो बड़ा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। वो तीन होते हैं, जेरंड, पार्टिसिपल और infinitive. Causative verb make, get, have, let, help, ठीक है, वो भी एक verb होती है। फ्रेजल verb, ऐसा verb जो अपने साथ किसी प्रीपोजिशन या एडवर्ब को लिंक करके, जोड़ करके एक नया रूप दे दे, फ्रेजल verb होती है, ठीक है। रेगुलर verb क्या होती है, तो ये सारी चीजें हैं, but most common most basic ये पांच छह तरीके थे। थोड़ा यहाँ से पता चला, और स्टडी एक जगह थोड़ी होती है, थोड़ा यहाँ से सीखा, यहाँ से सीखा, फिर इसमें सीखा, उसमें सीखा, तब जाके धीरे धीरे रूपरेखा बनती है। और एक बार जिसका grammar में इंटरेस्ट आ गया ना, तो grammar तो लाइक ए मैथ, मजा आता है थोड़ा सा, फिर ना वो डर निकल जाता है कि यार मैं सही लिख रहा हूँ गलत लिख रहा हूँ, समझ पैदा होती है। समझ पैदा होना ही तो grammar को सीखना है, ठीक है, वरना तो आप रट के भी कर सकते हो। जैसे स्पोकन वाले वो कुछ देना नहीं जानते कि क्या ट्रांजिटिव है, क्या ये है, क्या वो है, और फटाफट से बोलते हैं, English तो बोल रहे हैं, लेकिन जब पूछ लिया grammar, जीरो। तो हमेशा जो grammar है ना वो डबल बेनिफिट देती है, यानी हम बोल तो रहे हैं, हम लिख तो रहे हैं, लेकिन समझ के साथ लिख रहे हैं, ठीक है। तो यही था बस, ओके, बहुत छोटा सा बहुत बेसिक सा वीडियो था, ठीक है, ओके बाय।